इसी वजह से यहाँ पर बोला जा रहा है कि conservation of natural vegetation and wildlife, को यहाँ पर क्या है कि नेचुरल वेजिटेशन और जो वाइल्ड लाइफ है उसको यहाँ पर कंजर्व करना पड़ेगा। तो हमको एक बात यहाँ पर अभी तक तो ये समझ में आ गई है कि जो फॉरेस्ट है वो हमारी क्या है, वो वेल्थ है, है ना, क्योंकि हमको अलग अलग तरीके से ये यहाँ पर क्या करते हैं कि बेनिफिट जो है वो यहाँ पर पहुंचाते हैं। Plants give shelter to the animals and together they maintain the ecosystem, ठीक है। तो प्लांट्स क्या करेंगे, जो एनिमल्स हैं उनको शेल्टर वगैरह प्रोवाइड करते हैं रहने के लिए, खाने के लिए, है ना, अलग अलग तरीके की चीजें प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि इकोसिस्टम में एक प्रॉपर जो है बैलेंस, ठीक है, वो यहाँ पर बना रहता है, ठीक है। तो इस तरीके की चीजें हो रही हैं। Changes of climate and human interference can cause the loss of natural habitats for the plants and the animals. अब सिंपल सी बात आप यहां पर ये देखिए कि पहले क्या होता था कि पहले अगर आप देखोगे तो यहां पर जैसे होली वगैरह यहाँ पर हम सेलिब्रेट कर लेते थे, उसके बाद बहुत टाइम के बाद जो है वो तेज वाली गर्मी यहाँ पर स्टार्ट होती थी। मतलब जो एवरेज टेम्परेचर है वो हाई आपको कब देखने को मिलेगा, वो मई जून में है। लेकिन आज के टाइम पीरियड पर मार्च अप्रैल में ही इतनी गर्मी पड़ने लग जाती है कि लोगों को लगता है कि अब कूलर निकालने का सही समय आ चुका है, एसी चलाने का सही समय आ चुका है। तो इस तरीके की सिचुएशन यहाँ पर हो रही है। तो आप यहाँ पर यह कह सकते हैं कि इसके पीछे एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है जिसको हम बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग का मतलब यहाँ पर क्या है कि लोगों ने इस तरीके से अलग अलग तरीके की चीज़ों का यूज़ करने लग गए, इतने अलग अलग तरीके से आप ये कह सकते हैं कि गाड़ियाँ यहाँ पर हो गई, एसी वगैरह आपको देखने को मिलेंगे कि लगातार जो है वो यहाँ पर ग्लोबल टेम्परेचर आपको बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, है ना। ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, मतलब गर्मी वाली जो चीज़ें हैं वो आपको देखने को मिलती हैं। तो जब ये ग्लोबल वार्मिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, इसकी वजह से सिचुएशन यहाँ पर खराब हो रही है। तो अब एक बात समझिए कि अगर मान लीजिए कि क्लाइमेट में यहाँ पर परिवर्तन होगा, रेनफॉल यहाँ पर ज़्यादा नहीं होगी, है ना, या फिर जो ह्यूमन इंटरफेरेंस है, जो यहाँ पर ये फॉरेस्ट वगैरह को क्लियर कर रहे हैं, तो इसका सिंपल सा लॉजिक यहाँ पर हमको ये समझ में आ रहा है कि जब इस तरीके की चीजें यहाँ पर होंगी तो जो नेचुरल हैबिटेट्स हैं, ठीक है, मतलब cause the loss of natural habitats for the plants and animals, मतलब कि वो जो नेचुरली जहां पर वो मिलते हैं, जहां पर वो ग्रो करते हैं, उन चीजों में आपको यहाँ पर क्या हो रहा है, नुकसान होता हुआ दिखाई देगा। मतलब कि जंगल वगैरह ही समाप्त हो जाएंगे। अभी जंगल समाप्त होंगे तो एनिमल्स भी यहाँ पर आपको समाप्त होते हुए दिखाई देंगे। तो इसीलिए यहाँ पर क्या है कि कंजर्वेशन जो है वो बहुत जरूरी है। Many species have become vulnerable और endangered and some are on the verge of extinction, ठीक है। अब ये देखो, ये तीन चीजें दी गई हैं। पहली बात यहाँ पर क्या है, पहली बात यहाँ पर बोली गई है आपको वल्नरेबल, ठीक है, कई बात यहाँ पर बोली गई है इंडेंजर्ड, और तीसरी बात यहाँ पर बोली गई एक्सटिंक्शन, ठीक है। अब ये तीनों का मतलब क्या होता है? वल्नरेबल का मतलब यहाँ पर ये हुआ कि इनकी सिचुएशन जो है वो गंभीर हो रही है, है ना। मतलब अगर आपने इन पर्टिकुलर स्पीसीज को लिए कोई यहाँ पर स्कीम नहीं चलाई, इनको प्रिजर्व करने के लिए, कंजर्व करने के लिए कोई इनिशिएटिव यहाँ पर नहीं लिया, तो हो सकता है कि ये सब चीज़ों की जो स्थिति है वो यहाँ पर गंभीर हो जाए। तो अब यहाँ पर क्या है कि जो चीज़ें वल्नरेबल हैं वो चीज़ें यहाँ पर क्या होंगी, वो इंडेंजर्ड यहाँ पर होती हुई दिखाई देंगी, है ना। मतलब पहले क्या होता है कि पहले वल्नरेबल होता है, है ना, फिर उसके बाद यहाँ पर इंडेंजर्ड है, मतलब कि वल्नरेबल की जो सीवियर सिचुएशन है वो आपको इंडेंजर्ड देखने को मिलेगी, है ना, कि भाई अब तो कुछ कर लो, अब भी नहीं किया तो फिर तो कभी नहीं कर पाओगे आप।
फिर क्या होता है कि जो इंडेंजर्ड होते हैं, अगर फिर भी यहाँ पर नहीं हुआ तो वो हो गए एक्सटिंक्ट। एक्सटिंक्ट का मतलब ये है कि वो चीजें समाप्त हो गई, वो पर्टिकुलर जो चीज है अब हमारे देश में या दुनिया में किसी भी पर्टिकुलर जगह पर आपको देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। तो इसी वजह से ये चीजें इंपॉर्टेंट है। अब जैसे मान लीजिए कि हम चीता के बारे में बात करें, ठीक है, चीता जो है वो आपको देखने को मिलता है। आज के टाइम पीरियड पर चीता क्या है, भारत में बिल्कुल नहीं है, ठीक है, मतलब भारत में जो है वो बिल्कुल नहीं है। तो हम क्या कर रहे हैं कि हम अफ्रीका से, है ना, बेसिकली जो यहाँ पर साउथ अफ्रीका वगैरह कंट्रीज हैं, वहां से हम अफ्रीका जो है भारत में चीता जो है वो दोबारा रीइंट्रोड्यूस कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि चीता जो है वो भारत में यहाँ पर क्या हुआ है, वो समाप्त हो चुका था। अब हम इसको क्या कर रहे हैं कि अफ्रीका से लाकर दोबारा जो है भारत में रीइंट्रोड्यूस कर रहे हैं। अच्छा, चीता जो है वो स्टार्टिंग में कहां पर आएगा, ये आएगा क्यूनो नेशनल पार्क, ठीक है, कहां पर आएगा, ये आपको क्यूनो नेशनल पार्क में जो है वो देखने को मिलेगा। कमेंट सेक्शन में ये बताना है कि क्यूनो नेशनल पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है, मतलब in which state Kuno national park is located. तो यहां पर क्या करेंगे हम, चीता जो है वो भारत में इंट्रोड्यूस करेंगे। अच्छा, शेर में है ना, लेपर्ड में, उसके बाद टाइगर में और चीता में, इन सब में डिफरेंस होता है, जमीन आसमान का अंतर होता है। सब चीजें आपको अलग अलग देखने को मिलेंगी, तो वो चीजें आपको पता होना जरूरी है, ठीक है। अब ये मैं कहना कि सर टाइगर ही मतलब चीता होता है, है ना, चीता अलग है, टाइगर अलग है। टाइगर हमारे देश में बहुत है, ठीक है, सबसे ज्यादा टाइगर जो है वो आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा, सेकंड नंबर पर कर्नाटका, तीसरे नंबर पर उत्तराखंड। हमारे यहाँ पर जो है वो शेर भी देखने को मिलेगा, लेकिन वो गिर नेशनल पार्क में है, वो कहाँ पर है, वो गुजरात में देखने को मिलता है, ठीक है। तो लेपर्ड तो है ही है। तो इसी वजह से यहाँ पर क्या है कि ये सारी चीजें आपको समझनी है कि वल्नरेबल क्या होता है, इंडेंजर्ड क्या होता है और एक्सटिंक्शन यहाँ पर क्या होता है। एक्सटिंक्ट मतलब यहाँ पर क्या हो गया, समाप्त। फिर उसके बाद अगली बात करेंगे डिफॉरेस्टेशन। डिफॉरेस्टेशन का मतलब यहाँ पर क्या होता है कि पेड़ पौधों को काटना, है ना, पेड़ पौधे जो है वो पूरी तरीके से यहाँ पर कट कर दिए। सॉइल इरोजन के बारे में हमने बात कर ली, जिसमें सॉइल की लेयर वगैरह जो है वो यहाँ पर इरोड होती हुई दिखाई देगी। अलग अलग तरीके की जो कंस्ट्रक्शनल यहाँ पर एक्टिविटीज होती हैं, जिसमें कंस्ट्रक्शन वगैरह का काम किया जाता है। फिर फॉरेस्ट फायर, फॉरेस्ट फायर का मतलब यहाँ पर क्या है कि आपस में ही जो है वो बड़ी बड़ी आग लग जाती है। जैसे आपने देखा था कि अमेज़न वाला जो यहाँ पर आपका जंगल है, ठीक है, वहां पर आपको आग लगती हुई दिखाई दी। फिर उसके बाद ऑस्ट्रेलिया में अगर आप देखोगे तो ऑस्ट्रेलिया में बुश फायर आपको देखने को मिली, मतलब ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में भी यहाँ पर आग लगी, है ना। फिर उत्तराखंड में भी अगर आपने देखा होगा तो न्यूज में यहाँ पर था कि उत्तराखंड के जंगलों में भी यहाँ पर आग लगी। तो ऐसे बहुत सारे स्टेट्स हैं, बहुत सारी कंट्रीज है जिनकी वजह से फॉरेस्ट में यहाँ पर आग लग जाती है। तो फॉरेस्ट में जब यहाँ पर आग लगेगी तो आप वीडियो देख सकते हैं अमेजॉन फॉरेस्ट फॉरेस्ट फायर, या फिर आप अगर ऑस्ट्रेलिया जो बुश फायर थी उसका देखोगे वीडियो ना, तो उसमें आप देखोगे कि कई सारे एनिमल्स वगैरह भी जो है वो यहाँ पर उनकी जान चली गई, तो इसकी वजह से भी प्रॉब्लम होती है। फिर उसके बाद सुनामी हो गया, लैंडस्लाइड्स हो गया, are some of the human and natural factor which accelerate the process of extinction of these resources, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि भाई अगर मान लीजिए कि कोई रिसोर्सेज वगैरह यहाँ पर खत्म हो रहे हैं तो उनके लिए जो रिस्पॉन्सिबल फैक्टर्स आपको देखने को मिलेंगे, है ना, मतलब वो कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो रिस्पॉन्सिबल यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं, Deforestation, soil erosion, constructional activities, forest fire, tsunami, landslide, ये सब कुछ यहाँ पर फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से जो हमारे ये वेजिटेशन वगैरह है, है ना, या फिर आप ये कह सकते हैं कि जो वाइल्ड लाइफ है वो आपको एक्सटिंक्ट होती हुई दिखाई दे रही है, वो समाप्त होती हुई आपको दिखाई देती है। One of the major concern is the poaching which result in a sharp decline in the number of particular species. ठीक है, लोग यहाँ पर क्या करते हैं कि शिकार करते हैं भाई, है ना, तो शिकार करना जो है वो इलीगल तरीके से बिल्कुल गलत है, है ना। जैसे अलग अलग तरीके के आप यहाँ पर केस वगैरह देखेंगे तो यहाँ पर क्या होता है कि पोचिंग वगैरह, शिकार वगैरह करना जो है वो पूर्णतः गलत है, है ना, तो ये इलीगल एक्टिविटीज है। लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे तो पोचिंग की वजह से यहाँ पर क्या होता है कि बहुत सारे जो यहाँ पर स्पीसीज हैं उनकी जान यहाँ पर जाती है, जिनका नंबर लगातार आपको कम होता हुआ दिखाई देगा। अब ये जो एनिमल की यहाँ पर पोचिंग की जाती है, जो यहाँ पर लोग यहाँ पर शिकार करते हैं, इसका रीजन यहाँ पर क्या होता है, है ना, तो अगर आप देखोगे the animals are poached for collection and illegal trade. Illegal trade का मतलब क्या होता है कि पहले तो इन लोगों को मारा जाता है, है ना, मारने के बाद उनका जो यहाँ पर खाल हो गई, स्किन हो गया, नेल्स हो गए, टीथ हो गए, हॉर्न्स वगैरह हो गए, है ना, फिर उसके बाद जो फीदर वगैरह होते हैं, तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि इनको ये लोग क्या करते हैं कि बेचते हैं, है ना, मतलब मार्केट में क्या है कि इसकी बहुत ज्यादा डिमांड आपको देखने को मिलेगी, तो इलीगल ट्रेड यहाँ पर होता है। वैसे तो आप इसका ट्रेड नहीं कर सकते हो, लेकिन लोग क्या करते हैं कि छुप वगैरह के जो है वो यहाँ पर ट्रेड करते हैं, जिससे उनको रेवेन्यू जनरेट होता है। तो इससे क्या है कि आपको तो रेवेन्यू मिल गया, लेकिन हमारी तो यहाँ पर वाइल्ड लाइफ जो है वो कम हो गई ना, तो इस वजह से ये प्रॉब्लम यहाँ पर निकल कर आ रही है। Some of these animals are tiger हो गए, शेर, एलिफेंट, डीर, ब्लैक बक, ठीक है, crocodile, rhinoceros, snow leopard, ostrich and peacock. इन सब चीजों के ऊपर यहाँ पर क्या करते हैं कि लोग अलग अलग तरीके से जो है वो इलीगल तरीके से आपको पोचिंग करते हुए दिखाई देते हैं, जो पूर्णतः भारत में बैन आपको देखने को मिलेगी। These can be conserved by increasing awareness, ठीक है, तो लोगों को यहाँ पर बताना, लोगों को समझाना, है ना, लोगों की अवेयरनेस यहाँ पर बताना। अच्छा, कुछ यहाँ पर एनिमल्स होते हैं जो वर्मिन एनिमल्स होते हैं, जिनकी कंडीशन यहाँ पर बिल्कुल खराब हो गई है, उनको अगर आप मारोगे तो वो इलीगल नहीं है, उनको आप मार सकते हो। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि जैसे ये कुछ नाम मैंने आपको बताए हैं, ठीक है, इनको हमने यहाँ पर क्या है कि कंजर्व करने के लिए अलग अलग जो कानून हमारे होते हैं ना, उनके ऊपर हमने इनके बारे में मेंशन किया हुआ है, है ना, जैसे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट हो गया, तो इन सब चीजों में मेंशन किया है, तो उनको नहीं कर सकते हो आप, जेल हो जाएगी भाई साहब आपको, ठीक है, फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो इसीलिए यहाँ पर क्या होता है कि हमको लोगों को अवेयर करना पड़ेगा। तो जब हम लोगों को यहाँ पर अवेयर करेंगे तभी हम क्या कर सकते हैं कि इस तरीके से हमारा जो वेजिटेशन है, इस तरीके से जो हमारी वाइल्ड लाइफ है, इसको हम यहाँ पर कंजर्व कर पाएंगे, ठीक है। तो इस पॉइंट को आपको यहाँ पर समझना है। हमने इसीलिए क्या किया कि अलग अलग तरीके के जो नेशनल पार्क हैं, ठीक है, जैसे करीब आज के टाइम पीरियड पर अगर आप देखोगे तो हमारे देश में हंड्रेड प्लस, करीब 104 105 यहाँ पर जो नेशनल पार्क्स हैं वो देखने को मिलेंगे। फिर हमने वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बनाई है, बायोस्फीयर रिजर्व्स बनाए हैं, are made to protect our natural vegetation and wildlife. अब नेशनल पार्क में क्या होगा कि नेशनल पार्क में आप शिकार नहीं कर पाओगे, है ना, वहां पर जो है पेड़ वगैरह नहीं काट सकते, वहां पर क्या है कि उसको हाईली प्रोटेक्टेड रीजन जो है वो यहाँ पर बना दिया है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो उसमें क्या होता है कि जो रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं वो नेशनल पार्क से थोड़े कम होते हैं, है ना, मतलब इतने ज्यादा स्ट्रिक्ट रूल्स नहीं होंगे।
जैसे आप देखोगे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ना उसको प्रमोट किया जा सकता है नेशनल पार्क के रूप में, लेकिन नेशनल पार्क को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दोबारा कभी डिक्लेयर नहीं करेंगे, है ना, क्योंकि नेशनल पार्क जो है वो हाईएस्ट अथॉरिटी जो है वो आपको देखने को मिलेगी। फिर अलग अलग तरीके के बायोस्फीयर रिजर्व्स आपको देखने को मिलते हैं। तो इसका बेसिक पर्पस यहाँ पर यह है कि जो नेचुरल वेजिटेशन है और जो वाइल्ड लाइफ है, है ना, इसको हम यहाँ पर क्या करें, इनको प्रोटेक्ट करें। इसलिए इस तरीके की चीजें जो है वो सरकार ने यहाँ पर स्टार्ट करी है। कंजर्वेशन ऑफ क्रीक्स, देखो क्रीक्स बेसिकली यहाँ पर क्या होता है कि क्रीक्स जो है वो नैरो वाटर बॉडी होती है, ठीक है। जैसे आपने एक नाम सुना होगा सर क्रीक, सर क्रीक जो है वो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में एक वाटर चैनल आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। गुजरात के पास अगर आप मैप वगैरह में देखोगे ना तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में है। बेसिकली यहाँ पर क्या होता है कि सर क्रीक जो है वो अरेबियन सी ही है, है ना, जो यहाँ पर क्या हो गया कि पानी वगैरह के रूप में एक चैनल के रूप में आपको देखने को मिलता है, तो ये अरेबियन सी में आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये सर क्रीक है। तो conservation of creeks, lakes, wetlands, ठीक है। वेटलैंड्स बेसिकली क्या होते हैं कि जैसे एक पर्टिकुलर शहर है, ठीक है, ईरान में एक शहर है जिसकी बात अगर हम करेंगे रामसर, ठीक है, रामसर एक यहां पर आपको देखने को मिलेगा, ईरान में एक शहर है, तो आपको देखने को मिलेगा रामसर कन्वेंशन। तो रामसर कन्वेंशन जो है वो 1971 में साइन किया गया था, जिसकी वजह से हमने ये बोला था कि वेटलैंड्स जो है उनको हम यहाँ पर कंजर्व करेंगे। जैसे भोपाल में अगर आप देखोगे तो बड़ा तालाब छोटा तालाब है, उसको हम यहाँ पर क्या बोलते हैं, राजा भोज वेटलैंड बोलते हैं। तो वेटलैंड क्या करते हैं कि अपने साथ बहुत सारा जो कार्बन वगैरह है ना उसको स्टोर करके रखते हैं, तो उसकी यहाँ पर क्या है कि इन्वायरमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंस यहाँ पर होती है, इसलिए उनको कंजर्वेशन करना है, ताकि आप ये कह सकते हैं is necessary to save the precious resources from the depletion. तो इन सब चीजों को, क्रीक हो गए, लेक हो गए, वेटलैंड्स वगैरह हो गए, इन सब चीजों को कंजर्व करना बहुत जरूरी है, तभी हम कह सकते हैं कि जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उनको हम यहाँ पर प्रोटेक्ट जो है वो यहाँ पर कर पाएंगे। There is a balance in the environment if the relative number of species is not disturbed, ठीक है। तो अगर क्या होगा कि जितने भी नंबर्स की यहाँ पर आवश्यकता होती है, चाहे वो पेड़ पौधे की हो चाहे वो स्पीसीज की हो, है ना, एनिमल स्पीसीज की, तो आप ये कह सकते हैं कि एक प्रॉपर नंबर अगर यहाँ पर बना रहेगा तो फिर यहाँ पर क्या है कि कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी, प्रॉपर एक बैलेंस जो है वो एनवायरनमेंट में आपको देखने को मिलेगा। Human activities in several parts of the world have disturb the natural habitats of many species, ठीक है। तो अब आप ये कह सकते हैं कि लोगों ने जंगलों में जाकर अपने घर बना लिए हैं, है ना, जंगलों में जाकर जो है वो अलग अलग तरीके के आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि कंपनीज, इंडस्ट्रीज, माइनिंग एक्टिविटीज यहाँ पर हो रही है। तो इसकी वजह से क्या है कि मनुष्य जो यहाँ पर काम कर रहा है उसकी वजह से यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि जो नेचुरल हैबिटेट्स हैं, है ना, बहुत सारी अलग अलग तरीके की स्पीसीज के, उनको यहाँ पर डिस्टर्ब जो है वो यहाँ पर कर दिया गया है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको समझना है। ड्यू टू इनडिस्क्रिमिनेट किलिंग्स, है ना, मतलब जो यहाँ पर मारे जाते हैं जानवर वगैरह, several birds and animals have either become extinct और on the verge of extinction, ठीक है, या तो वो समाप्त हो चुके हैं पूरी तरीके से, या तो आप यहां पर ये कह सकते हैं कि वो समाप्त होने वाले हैं, ठीक है। वर्ज ऑफ एक्सटिंक्शन मतलब वो समाप्त हो सकते हैं अगर हम उनको कंजर्व यहां पर नहीं करेंगे।
जैसे अवेयरनेस प्रोग्राम्स हैं उनके ऊपर हमको प्रमोट करना पड़ेगा, जैसे सोशल फॉरेस्ट्री है ना, जो वन महोत्सव वगैरह होते हैं उनको थोड़ा इंकरेज करिए ताकि रीजनल और कम्युनिटी लेवल पर, तो उनको अगर हम इंकरेज यहाँ पर करेंगे तो इससे क्या होगा कि लोगों को उस चीज़ों की इंपॉर्टेंस के बारे में जो है वो चीज़ें पता चलेंगी, है ना। जैसे लोगों को बताओ, अच्छा मुझे ये बताइए कि नेशनल जो इंटरनेशनल इन्वायरमेंट डे होता है, है ना, या आप इसको कह सकते हैं वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे, वो कब सेलिब्रेट करते हैं, इसका आंसर मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताओ, ठीक है। तो लोगों को क्या करना है कि लोगों को जो है इसके बारे में अवेयरनेस यहाँ पर बतानी पड़ेगी, है ना। और जो भी सरकार वगैरह होती है उसको भी इस तरीके की प्रैक्टिस यहाँ पर होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि केवल वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के बारे में आप ये बता रहे हो कि चीज़ों को प्रोटेक्शन करो, है ना, और बाद में पूरे साल आप यहाँ पर क्या करते हैं कि यहाँ के पेड़ काट दो, यहाँ पर ये बना दो, उस तरीके से कर दो, ये सब नहीं होना चाहिए। तो जो आप यहाँ पर वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के दिन प्रॉमिस कर रहे हो वही चीज़ें आपको आगे भी यहाँ पर करनी चाहिए। जो स्कूल के स्टूडेंट्स होते हैं, जैसे आप जैसे जो लोग हैं, should be encourage to bird watch and visit nature campus so that they appreciate the habitat to varied species, ठीक है। तो आप ये कह सकते हैं, नहीं नॉट कैंपस, ये नेचर कैंप्स हैं, ठीक है। तो आप लोगों जैसे जो लोग हैं उनको यहाँ पर इंकरेज करना चाहिए कि भाई बर्ड वॉच है ना, जैसे चिड़िया वगैरह देखने के लिए ये जो नेचर कैंप्स वगैरह होते हैं उनको आप विजिट करो, ताकि यहाँ पर क्या है कि बहुत सारी अलग अलग तरीके की जो एक्टिविटीज़ है उनमें आप इन्वॉल्व हो और आपको भी इन सब चीज़ों की इंपॉर्टेंस जो है वो यहाँ पर समझ में आए, ठीक है। तो इस तरीके से हम अवेयरनेस प्रोग्राम हर एक लेवल पर जो है वो यहाँ पर चला सकते हैं। बाकी ये ग्रोसरी में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या है कि नेशनल पार्क है, नेचुरल नेशनल पार्क की डेफिनेशन बोली जा सकती है natural area designated to protect the ecological integrity of one or more ecosystem for the present and the future generation, ठीक है। तो उन सब चीज़ों को प्रोटेक्ट करना वो नेशनल पार्क कहलाता है। जैसे एग्जांपल में दे सकते हैं, ठीक है, जैसे यहाँ पर क्या है कि जैसे एग्जांपल में अगर आप देखोगे तो हम यहाँ पर नाम दे देते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि एक एग्जांपल दे रहे हैं हम यहाँ पर कान्हा नेशनल पार्क, ठीक है। तो कान्हा नेशनल पार्क कहाँ पर है, वो एमपी में है, ठीक है। तो इस तरीके से आप एग्जाम्पल भी यहाँ पर नेशनल पार्क की अगर डेफिनेशन आती है तो उसको यहाँ पर आप दे सकते हो, ठीक है। तो कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं होगी। फिर उसके बाद बहुत सारी कंट्रीज ने यहाँ पर अलग अलग तरीके के लॉज यहाँ पर पास किए हैं, ठीक है, कि भाई अगर आप ट्रेड करते हो या किसी भी बर्ड को या एनिमल को यहाँ पर मारते हो तो इसके खिलाफ आपको यहाँ पर जो है वो यहाँ पर जेल वगैरह हो सकती है, सजा हो सकती है। जैसे भारत में अगर हम बात करेंगे, शेर हो गए, टाइगर हो गए, हिरण हो गए, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड हो गया, पिकॉक वगैरह, इन सबको मारना जो है वो पूरी तरीके से इलीगल है। अगर आप देखते हैं ऐसी कोई चीज़ यहाँ पर कर रहा है तो आप बिल्कुल कंप्लेन करिए, उनको सजा यहाँ पर मिलेगी। एक इंटरनेशनल कन्वेंशन है जिसको हम बोलते हैं साइट्स, ठीक है, ये याद रखिएगा, इसको साइट्स यहाँ पर बोलते हैं कि ये एक इंटरनेशनल कन्वेंशन है। इंटरनेशनल कन्वेंशन का मतलब यहाँ पर ये हुआ कि एक इंटरनेशनल बॉडी है जो इन सब चीज़ों को यहाँ पर क्या करती है, मॉनिटर करती है। Has been established that list several species of animals and birds in which trade is prohibited. तो साइट्स ने यहाँ पर क्या कर दिया है कि जो यहाँ पर एक लिस्ट प्रिपेयर करी है, उस लिस्ट के बेसिस पे इन्होंने ये बता दिया है कि कौन कौन सी चीजें हैं जिनका ट्रेड जो है वो प्रोहिबिटेड है, है ना, मतलब इस चीज का आप ट्रेड नहीं कर सकते हो क्योंकि इसको यहाँ पर कंजर्व करना है।
Conservation of plants and animals is an ethical duty of every citizen. ठीक है कि भाई आप यहाँ पर क्या करिए कि प्लांट्स को और एनिमल्स को कंजर्व करो, तो ये हम सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि इनका कंजर्वेशन करें। केवल हम ये सोचेंगे कि सरकार कंजर्व करेगी तभी कुछ होगा तो वो पॉसिबल नहीं होगा। हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, अपनी तरफ से भी ये ड्यूटी समझनी पड़ेगी कि ये हर भारतीयों की यहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम अपने प्लांट्स को और एनिमल्स को जो है वो यहाँ पर क्या करें, उनको जो है वो यहाँ पर कंजर्व करें। अब जैसे बायोस्फीयर रिजर्व अगर आप देखोगे उसकी डेफिनेशन है series of protected areas linked through a global network intended to demonstrate the relationship between the conservation and development, है ना, कि चीजों को कंजर्व भी करना है और चीजों का डेवलपमेंट भी करना है, उनके बीच में एक प्रॉपर बैलेंस होना चाहिए। एक बात ये बताइएगा कमेंट सेक्शन में, इंडिया में टोटल कितने बायोस्फीयर रिजर्व हैं? ठीक है, मैंने कुछ क्वेश्चन आपसे इस पूरे के पूरे चैप्टर के एक्सप्लेनेशन में यहाँ पर पूछे हैं, तो उनका आंसर आप देना, तो उससे क्या होगा कि आपकी नॉलेज जो है ना वो और भी ज्यादा यहाँ पर इनहेंस होती हुई दिखाई देगी, जो बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता, उनको बस इतना ही पता होता है। तो इसीलिए यहाँ पर क्या करना है कि आपको जो क्वेश्चंस मैं पूछ रहा हूँ उनके आंसर आप जरूर दीजिएगा। ठीक है, तो इंडिया में जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, और बाकी ये जो पहला नेशनल पार्क था ना हमारे देश में, जो पहला नेशनल पार्क था वो था हेली नेशनल पार्क। ठीक है, हेली नेशनल पार्क, ठीक है, ये आपको देखने को मिलेगा, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, हेली नेशनल पार्क जो है ये आपको उत्तराखंड में देखने को मिलता है। मैंने आपको ये ऑर्गेनाइजेशन बताया साइट्स के बारे में, तो इसके बारे में भी थोड़ी सी चीजें हम यहाँ पर समझ लेते हैं। साइट्स यहाँ पर ये है, साइट्स के बारे में इंफॉर्मेशन दी है। साइट्स का फुल फॉर्म है convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. ठीक है, मतलब आप ये कह सकते हैं कि किन किन चीजों का आप यहाँ पर ट्रेड वगैरह नहीं कर सकते, उस तरीके की चीजें साइट्स के द्वारा यहाँ पर प्रिपेयर की जाती हैं। ये एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जो कि अलग अलग कंट्रीज की जो गवर्नमेंट है उनके बीच में आपको ये एग्रीमेंट देखने को मिलेगा। It aims to ensure that international trade in specimens of wild animals and plants does not threaten their survival. मतलब कि इस तरीके से यहाँ पर ट्रेड नहीं होना चाहिए, इतने बड़े स्केल में यहाँ पर ट्रेड वगैरह नहीं होना चाहिए कि वो पर्टिकुलर जो वेजिटेशन है या आप ये कह सकते हैं कि जो एनिमल्स हैं उनका सर्वाइवल ही जो है वो यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि थ्रेटन आपको देखने को मिले। रफली 5000 species of animals and 28,000 species of plants are protected. Bears, dolphins, cacti, corals, orchids and aloes are some of the examples. तो करीब 5000 एनिमल्स की स्पीसीज और 28,000 जो प्लांट्स की स्पीसीज हैं उनको यहाँ पर साइट्स के तहत जो है वो यहाँ पर कवर किया गया। लेकिन फिर भी अगर हम देखेंगे तो इलीगल तरीके से बहुत सारी चीजें यहाँ पर होती हैं, है ना। तो ऑनलाइन वगैरह भी चीज़ों को हमको यहाँ पर थोड़ा सा देखना पड़ेगा, रेगुलर बेसिस पे काउंटर करना पड़ेगा, ताकि जो इंटरनेट वगैरह है उस पर भी इन चीज़ों को हम यहाँ पर कंट्रोल कर सकें। तो ये था आपका पूरा चैप्टर एक्सप्लेनेशन जो मैंने आपको वन शॉट रिवीजन में प्रोवाइड किया। अब अगर आप पेज कहीं पर भी देख लो, ncert आप बुक उठाओगे ना, उसमें कुछ भी पढ़ लो, कहीं से कुछ भी देख लो, हर चीज़ जो है वो मैंने आपको एक्सप्लेन करी है। जितनी भी चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं सब चीज़ें मैंने आपको यहाँ पर समझाई हैं। तो I hope आपको ये एक्सप्लेनेशन जो है वो अच्छा लगा होगा। आप लोग अपना कमेंट सेक्शन में जो है वो फीडबैक जरूर देकर जाओ, है ना, क्योंकि बहुत मेहनत करी है आपने शुरू से लेकर आखिरी तक इस सेशन को देखकर।
और आपको ना चीज़ें जो है वो समझ में आ रही होंगी। देखो सेशन की लेंथ जो है वो बड़े लंबी है, लेकिन आप देखोगे कि इस पूरे के पूरे सेशन को देखने के बाद आपको ना एक अलग तरीके का कॉन्फिडेंस यहाँ पर लगेगा, है ना, कि पूरा चैप्टर पढ़ा है, ऐसा नहीं किया कि केवल डेफिनेशन डेफिनेशन पढ़ ली या इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पढ़ लिया या चालीस मिनट में वीडियो देख लिया, है ना, ऐसा नहीं है। ये सेशन बड़े इसकी लेंथ बहुत ज़्यादा है, लेकिन अब आपको ना इस पूरे के पूरे चैप्टर में हर कुछ आता है, है ना, ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो मैंने यहाँ पर छोड़ी। इवन मैंने आपको बताया ना, मैं जो बॉक्स भी लिखे रहते हैं वो बॉक्स भी मैं आपको पढ़ाता हूँ, क्योंकि उसमें भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आपको सीखने को मिलती है। तो अपना फीडबैक जो है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। किसी भी तरीके का कोई डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा। आई होप आपको सारी चीज़ें जो है वो यहाँ पर समझ में आई होंगी। अब कई सारे स्टूडेंट्स का डाउट यहाँ पर ये रहता है कि सर जैसे मान लीजिए कि आपने ये चैप्टर पढ़ाया, हम पुराने चैप्टर देखना चाहते हैं, है ना, और उस तरीके से कैसे करेंगे, क्या चीज़ें करेंगे, तो उसके लिए आप ना डिस्क्रिप्शन में कई सारी इंपॉर्टेंट लिंक्स यहाँ पर अवेलेबल हैं।